नमस्कार, घरेलू उपचार में आपका स्वागत है। दोस्तों, आप कहीं भी रहें, हंसते रहें और मुस्कुराते रहें। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर सौभाग्य की कामना करने वाले, धन संपत्ति के कामना करने वाले व्यक्तियों के लिए यह टोटका बहुत ही कारगर है। दोस्तों, सभी व्यक्ति को लग्न होता है, श्रद्धा होता है कि हमारा घर में सौभाग्य हमेशा बना रहे और धन संपत्ति भी बना रहे, लेकिन ऐसा हो नहीं पाता है सबके हाथों से। तो इसके लिए यह एकदम सरल है, इतना आसान है, पूछिए मत, ये कोई भी व्यक्ति कर सकता है। तो दोस्तों, यह एक बहुत सरल प्रयोग है। सौभाग्य की कामना रखने वाले व्यक्ति, चाहे यह पुरुष हो या स्त्री, यह प्रयोग को कर सकते हैं। यह प्रयोग शुक्ल पक्ष के प्रथम सोमवार से आरंभ करना है। यह प्रयोग कुल सात दिन का है, सोमवार से रविवार तक। प्रत्येक दिन रात्रि को सोने से पहले कुछ सिक्के अपने सिरहाने रख के सो जाएं और जो है प्रातः काल किसी दरिद्र को दान दे दें या किसी सपुत्र को दे दें। सात दिन का प्रयोग सौभाग्य की प्राप्ति के लिए है। दोस्तों, यह सात दिन वाला प्रयोग बहुत सी कामनाओं में आता है। मैं इसकी जो है वीडियो आपको दूसरे वीडियो में बताऊंगा। फिलहाल यह जो है सौभाग्य कामना और धन संपत्ति की प्राप्ति के लिए है। तो दोस्तों, एक बार और फिर सुन लीजिए। शुक्ल पक्ष उसे कहते हैं चांदनी जब रात आती है। मैं पहले कई बार बता चुका हूं कि दो पक्ष आते हैं, कृष्ण, सबसे पहले कृष्ण आता है जो कि अंधेरी रात बोलते हैं, और दूसरा शुक्ल पक्ष है। तो उस शुक्ल पक्ष के प्रथम सोमवार से प्रारंभ करना है। यह प्रयोग कुल सात दिन का है, सोमवार से रविवार तक। प्रत्येक दिन रात्रि को सोने से पहले कुछ सिक्के अपने सिरहाने रख कर सो जाएं और प्रातः काल किसी दरिद्र को दान कर दें।
और यह सात दिन का प्रयोग सौभाग्य की प्राप्ति के लिए है। तो दोस्तों, मैं निर्णय ये किया हूँ कि सुपात्र को न देकर किसी दरिद्र को ही देना उचित है, जिसके पास समय से खाने के नहीं है, पीने का नहीं, मतलब कोई भी सामान उसको समय से उपलब्ध नहीं है, उसी को दरिद्र बोलते हैं, तो उसी को देना ठीक रहेगा। तो दोस्तों, आप ऐसा कुछ सिक्का रखें, ये नहीं कि एक सिक्का रख लिए, नहीं, दो चार पाँच दस तक उसको रखें, तभी तो किसी को देंगे तो कुछ खरीद सकता है। अब एक रखेंगे, एक दे देंगे तो उसे क्या होना है। इसके लिए कुछ दमखम रखना पड़ेगा। एक एक रुपये का सिक्का दस बारह पंद्रह रख लीजिए। ये सात दिन का तो है, सौ रुपये का मान के चलिए, सौ रुपये का आपका खर्च है, लेकिन आप इस करके देखिए कितना ये लाभदायक और प्रभावशाली ये टोटका है। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही और हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।